रिजल्ट का तो इंतजार था और रिजल्ट आ भी गया है। रिजल्ट के बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होता है वो ये होता है कि किस कॉलेज को आप टारगेट कर रहे हैं, वो कॉलेज जो है अपना प्रेफरेंस कैसे भरवाती है, उस कॉलेज में कट ऑफ कैसे डिसाइड होता है, कट ऑफ के बाद ऑनर्स या फिर प्रोग्राम जो मिलता है, कॉम्बिनेशंस जो मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं, फ्रीज एक्सेप्ट का सिचुएशन क्या रहता है, fee payment क्राइटेरिया क्या रहता है, Hostel की क्राइटेरिया क्या रहती है, कब आपको मिलता है, कैसे मिलता है, किस किस क्राइटेरिया पे मिलता है, कब आप फाइनली आपका एडमिशन लेटर रिलीज किया जाता है, इन सारी चीजों को जानना बहुत जरूरी होता है। क्योंकि अगर आप किसी universi को टारगेट कर रहे हैं और उसके एडमिशन प्रोसेस को नहीं जान रहे हैं तब आपके लिए दिक्कत की बात होगी, क्योंकि उस काउंसलिंग सेशन में आप गलतियां करेंगे और उस छोटी सी गलती के कारण हो सकता है अच्छे नंबर लाने के बावजूद भी आप क्या हो जाएं, बाहर हो जाएं। अच्छे नंबर नहीं भी आए हैं तो हम लोगों को ये देखना होगा कि क्या वहां पे थोड़े कम मार्क्स पे अच्छे कोर्स कैसे मिल सकते हैं। तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो आज बेसिकली इस काउंसलिंग सीरीज में हम लोग Banaras Hindu University BHU को लेकर के डिस्कशन करेंगे। BHU में हम लोग डिस्कस करेंगे complete registration from registration to hostel allotment की कैसे BHU में किया जाता है। ये जो आप कॉम्प्लेक्स एक मैप देख रहे हैं, ये मैप मेरे द्वारा बनाया गया नहीं है, इसी से मिलता जुलता मैप जो है एक BHU ने लास्ट ईयर रिलीज किया था और BHU ने एक्सप्लेन किया था कि किस तरह वो जो है अपने काउंसलिंग सेशन को कंप्लीट कराएगा या फिर यूं कहें अपने एडमिशन प्रोसेस को किस तरह से वो कराएगा। तो उसी के एक्सपेक्टेड जो हम लोग इस साल भी चल रहे हैं, क्योंकि अभी तक इस साल आया नहीं है, तो हम लोग ये उम्मीद करके चल रहे हैं कि कोई बदलाव अभी किया भी नहीं जाएगा। ठीक है, तो आप लोगों को पता है कि आप लोगों ने को रजिस्ट्रेशन करना था जब पोर्टल ओपन हुआ और आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया था। गुड, आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया। इसी बीच जो है रिजल्ट आया। रिजल्ट जब आप लोगों का आ जाता है तब आप लोगों को क्या करना होगा, तब आप लोगों को यहां पे प्रेफरेंस अपना सेलेक्ट करना होगा। ठीक है, अब आप लोगों को क्या करना होगा, वहां पे अपना रिजल्ट अपलोड करना होगा और आप लोग को अपना प्रेफरेंस सपोज करना होगा। अब ध्यान से प्रेफरेंस देखिएगा, मैं जो मैं सेलेक्ट कर रहा हूं ये एक एग्जाम्पल के तौर पे है। ठीक है, तो मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे मेरा जो है 245 मार्क्स आ रहा है और मैं जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करता हूं। ठीक है, और मुझे चाहिए बीए एफएसएस से करना है, सोशल साइंसेस से करना है। तो मैंने बहुत सारी चीजें पता की कहां पे क्या होता है, कैसे मिलता है। तो मैंने जो है सबसे पहले एफएमसी जो है अपना क्या रखा, universi में रखा कि मुझे मेन कैंपस चाहिए। ठीक है, मैं मेल कैंडिडेट हूँ, फीमेल कैंडिडेट अगर कोई रहेगा तो एफएमसी के बाद एमएमबी भी रख सकता है। उसके बाद जो है एफएमसी का पेड भी रहेगा। ठीक है, एमएमबी से अगर आप हैं तो एमएमबी का पेड रहेगा। उसके बाद जो है अफिलिएटेड आ जाएंगे। ठीक है, तो पहला ये रहा मान लीजिए, दूसरा पेड रहा, तीसरा ये रहा। अब मैं कोर्स ऑनर्स की तरफ जाऊंगा, अपने प्रेफरेंस लिस्ट की तरफ जाऊंगा कि मुझे किस सब्जेक्ट से अपने आप को जो है मेरे लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो मैंने कहा कि भैया जो है ऑनर सिलेक्शन की यहाँ पे बात होती है, सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना होगा कि किस ऑनर्स की तरफ आप जाना चाह रहे हैं। तो मैंने सबसे पहले सेलेक्ट किया कि मुझे पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स चाहिए। फिर मैंने दूसरे प्रेफरेंस पे रखा कि अगर ये नहीं मिल पाता है तो मुझे हिस्ट्री ऑनर्स मिल जाए। फिर मैंने किया अगर ये भी नहीं मिलता है तो मुझे ज्योग्राफी मिल जाए, अगर ये भी नहीं मिलता है तो मुझे इकोनॉमिक्स ऑनर्स मिल जाए। ये मेरी प्रेफरेंस है, वन टू थ्री फोर। ध्यान रखिएगा, इस प्रेफरेंस पे हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो इस स्टेज पे हम लोगों को प्रेफरेंस सेलेक्ट करना होगा। जब हम लोग प्रेफरेंस सेलेक्ट करेंगे, सारी चीजें कर देंगे, registration कर देंगे, स्कोर कार्ड अपना अपलोड अपलोड कर देंगे, तो जो BHU का मेन registration का प्रोसेस होता है, जैसे ही वो हम लोग कंप्लीट करेंगे तो उसके बाद क्या होगा, BHU जो है धीरे धीरे अपने कट ऑफ को रिलीज करती है, ठीक है। इन बिटवीन थोड़े बहुत प्रोसेसेस रहते हैं जो आपको उतना अफेक्ट नहीं करेंगे, वो अपना कट ऑफ रिलीज करेगी। अगर फर्स्ट कट ऑफ में आप नहीं आया, आपके यहाँ कोर्स एलोकेशन का आपके डैशबोर्ड पे एक टैब बन के नहीं आया, ठीक है, तो इसका मतलब कि अभी हाई मार्किंग पे चल रही है, आपके मार्क पे किसी को कोर्स एलोकेट नहीं हुआ। लेकिन जैसे ही आपको कोर्स एलोकेशन आएगा, ठीक है, जैसे आपको कोर्स एलोकेशन आएगा तो आपको या तो उसको एक्सेप्ट करना होगा या तो रिजेक्ट करना होगा। मान लीजिए आपको पसंद ही नहीं है, आपको नहीं लेना है। यहां पे एक चीज याद रखिएगा, अगर आपको आपके प्रेफरेंस के हिसाब से, मेरा फर्स्ट प्राइस प्रेफरेंस जो है पॉलिटिकल साइंस था, अगर आपको यहाँ पे इकोनॉमिक्स ऑनर्स मिल रहा है तो तो भी आप क्या कीजिए, तो भी आप जो है एक्सेप्ट कर लीजिए उस प्रेफरेंस को। आप जैसे ही उस प्रेफरेंस को एक्सेप्ट करेंगे, आपको लास्ट ईयर तो मैं बताऊं, लास्ट ईयर 2500 जो है कमिटमेंट फीस थी, 2500 देना था और आपको कहना था कि भैया हम इस सीट को बुक कर ले रहे हैं, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन तो खत्म ही कर देना होगा आपको। आप उसको क्या करना होगा, fee payment करके एक्सेप्ट कर लेना होगा कि हम पांचवे पे मान रहे हैं, एक्सेप्ट कर ले रहे हैं, इस सीट को बुक कर रहे हैं। अगर ऊपर का नहीं भी मिला तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इस सीट को बुक कर ले रहे हैं। अब जैसे ही आप एक्सेप्ट करेंगे उस ऑनर्स को, तो फिर आपको दो जो है ऑप्शन की तरफ जाना होगा। या तो आपको इकोनॉमिक्स से सेटिस्फाई होना होगा, लेकिन क्योंकि मेरा प्रेफरेंस वन था, ठीक है, अब मिला मुझे पांचवा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं उसको उसी तरह छोड़ दूंगा अपग्रेड मोड पे डाल करके, जिसको फ्लोटिंग मोड भी कहते हैं वो लोग अपने ऑफिशियल वर्ड में। तो अपग्रेड मोड में जैसे ही अब मैं छोड़ दूंगा तो वो क्या होगा, वो जो है अपग्रेशन के लिए चला जाएगा, जो मेरा कोर्स था वो अपग्रेशन के लिए चला जाएगा। अगर कट ऑफ जो है आगे नीचे गिरती है और सीट्स इन सारे कोर्सेज में बचते हैं आगे, तो क्या होगा, आप अपग्रेड होकर के आगे एक जो है ऑनर्स पे पहुंचेंगे। अब एग्जांपल पे समझिए कि मान लीजिए मुझे मेरा अपग्रेडेड वर्जन मिल गया, ठीक है।
अब आपको क्या करना होगा, जैसे ही आपको मिलेगा आपको कॉम्बिनेशन जो है एलोकेशन स्टार्ट हो जाएगा कि पॉलिटिकल साइंस के साथ कौन कौन से कॉम्बिनेशंस जो हैं आप चूज करना चाहते हैं। क्या आप पॉलिटिकल साइंस इकोनॉमिक्स टीटीएम को चूज करना चाहते हैं, या पॉलिटिकल साइंस सोशियोलॉजी हिस्ट्री को चूज करना चाहते हैं, या पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री इकोनॉमिक्स को चूज करना चाहते हैं। अब इस आपको अपने जो प्रेफरेंस है उसके कॉम्बिनेशन को आपको क्या करना होगा, आपको अपने कॉम्बिनेशन को चूज करना होगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपने प्रेफरेंस भरा, आपका कट ऑफ आया, कट ऑफ में आपको ऑनर्स अलॉट किया गया। उस ऑनर्स को जब आपने एक्सेप्ट करके अपग्रेड मोड पे डाला तो आपको क्या हुआ, आपको उसके बाद आपके ऑनर्स को जैसे ही आपका ऑनर्स आएगा उसका आपको कॉम्बिनेशन जो है चूज करना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद मान लीजिए जैसे मैंने आपको बताया था कि हो सकता है पांचवे के बाद मेरा अपग्रेड होकर पॉलिटिकल साइंस मिल गया मुझे, तो फिर क्या होगा, मैं उसका जो है स्टार्ट करूंगा अपने कॉम्बिनेशन को चूज करना। अब इस कॉम्बिनेशन को जब मैं चूज करूंगा तो उसके बाद क्या होगा, मुझे अपने कॉम्बिनेशन को चूज करना, मैं कॉम्बिनेशन को चूज कर लिया। जैसे ही मैं कॉम्बिनेशन को चूज कर लूंगा तो उसके बाद जो है क्या है कि मैं उसको चूज कर लिया, मेरा कॉम्बिनेशन मिल गया, तो मैं क्या करूंगा उसको फ्रीज कर दूंगा। ठीक है, अगर मुझे डिजायर्ड कॉम्बिनेशन मुझे मिल गया तो मैं उसको फ्रीज करूंगा। फिर Hostel एलोकेशन की बात आएगी। ठीक है, जब Hostel एलोकेशन की बात आएगी तो मैं उस पर चलूंगा कि किस तरह से वो Hostel एलोकेशन की चीजें चलती हैं। ठीक है, अब चलिए सारी चीजों को एक एक करके देखते हैं। ठीक, तो registration प्रोसेस के बारे में मैंने बताया कि registration प्रोसेस कैसे स्टार्ट होता है। ये कॉम्प्लेक्स मैंने थोड़े तरीके आपको आसान भाषा में समझाया है, अब थोड़े डिटेल में हम लोग चलते हैं कि कैसे बढ़ेगा। Registration प्रोसेस में रिजल्ट आया, रिजल्ट के बाद आपको क्या करना है, रिजल्ट आ गया आपका, रिजल्ट के बाद आपका वो पेमेंट के लिए आएगा। ठीक है, अभी पेमेंट तो स्टार्ट हुई नहीं है BHU की जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। पेमेंट आएगा, स्कोर कार्ड आपको अपलोड करना होगा, फिर पेमेंट का ऑप्शन आएगा, फिर आपको अपना प्रेफरेंस भरना होगा। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, इसमें अभी आप पेमेंट करेंगे, ठीक है, स्कोर कार्ड पहले इसमें अपलोड करेंगे, फिर आप क्या करेंगे, पेमेंट करेंगे, उसके बाद अपना प्रेफरेंस आप क्या करेंगे, प्रेफरेंस आप यहाँ पे अपना चूज करेंगे। ठीक है, जैसे ही आप प्रेफरेंस चूज करेंगे वो फिर जो है BHU अपना कट ऑफ निकालेगा, कट ऑफ निकालेगा, फिर आपको अपना कॉम्बिनेशन मिलेगा, आपको अपना ऑनर्स मिलेगा। अब उस ऑनर्स को आपको अपग्रेड करना होगा या फिर फ्रीज करना होगा, वो तब की बात है जो मैंने आपको बताया। ठीक है, तो रिजल्ट भी आपका आ गया है, रिजल्ट के बाद आपको सारी चीजें पता है, प्रेफरेंस और आपको ऑनर सिलेक्शन करना होगा। तो इसमें जो है आप अपने प्रेफरेंस को सबसे टॉप पे रखिएगा। एक और चीज बता देता हूं कि अकॉर्डिंग टू लास्ट ईयर, जिस तरह से लास्ट ईयर ये ऑनर्स चेंज कराने का सीक्वेंस चला था, जो जिस तरह से universi में BHU में ये, क्योंकि कोई फॉर्मल रूल तो है नहीं कि ऑनर्स आपका पहले क्या होता था कि लोग कोई भी कॉम्बिनेशन लेते थे और कहते थे कि अगर मेरा मान लो हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी मिला लेकिन हिस्ट्री ऑनर्स है, तो लास्ट ईयर में ऑप्शन रहता था जहां पे मैं पॉलिटिकल साइंस अगर अच्छे इंडेक्स नंबर मेरे आ रहे हैं सेमेस्टर्स में तो मैं चेंज करा सकता था लास्ट ईयर में। अब वो नहीं है, अब आप उसको देख करके रखिएगा। ठीक है, नहीं है मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि लास्ट ईयर जो है बहुत दिक्कत हुई थी ऑनर्स चेंज कराने में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब चलते हैं कोर्स एलोकेशन पे। तो कोर्स एलोकेशन होगा, आपको ऑनर्स मिलेगा, ठीक है। ऑनर्स के बाद आपको कॉम्बिनेशन की तरफ देखना होगा। अब यहाँ पे गेम आता है आपका कट ऑफ का। एक चीज मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इस बार जो हम लोगों ने अपना एक्सपेक्टेड कट ऑफ दिया था, चाहे वो साइंस हो चाहे वो सारी चीजें हो, ठीक है, इस कट ऑफ में जो है आपका क्या होगा, इस कट ऑफ में जो है आपका गिरावट देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि आप एनटीए की ही रिलीज की हुई डाटा को देखिए। लास्ट ईयर जहां ऑलमोस्ट 50 लोगों ने जीटी में क्या किया, जीटी में जो है 50 लोगों ने फुल में फुल मार्क्स लेकर के आए थे, वहां पे इस बार एक लोग लेकर के आए। अब जीटी इन्वॉल्व कहां कहां है, बीकॉम में है, बीए एलएलबी में है और आपका बीए में है। तो सबसे ज्यादा इंपैक्ट कहां डालेगा वो, बीए में भी डालेगा, दूसरा है उसके बाद बीकॉम बीएलएलबी में भी डालेगा, ठीक है। मान लेते हैं बीकॉम बीएलएलबी में बाकी दो जो है इजी रहे, ठीक है, आप बीए में भी मान लीजिए लैंग्वेज इजी रहे, लेकिन जीटी तो इंपैक्ट डालेगा। और इस जीटी के कारण आपका जो कट ऑफ है उसमें आश्चर्य मत होइएगा कि इस एक्सपेक्टेड कट ऑफ से वो जो है 20 नंबर 15 नंबर डाउन भी चला जाए। तो बेसिकली साइंस फैकल्टी में तो, और क्योंकि साइंस में आप मैथ्स देख लीजिए तो मैथ्स में बस एक बच्चे का आया है फुल में फुल मार्क्स। जब बस एक बच्चे का फुल में फुल मार्क्स आया मतलब आपका कट ऑफ जो है डाउन जाएगा। और डिटेल में इस कट ऑफ एनालिसिस के लिए आप वीडियोस देख सकते हैं जो हम लोगों ने बनाया है कि BHU में बेसिकली कट ऑफ क्या जा सकते हैं। तो कट ऑफ से अभी टेंशन नहीं लेना है, आपको अपने प्रेफरेंस को भरना है, क्योंकि अनप्रिडिक्टिविटी जो है इस साल होने वाली है, ये तो तय है, ठीक है। अब फ्रीज को लेकर के मैं आपको एक चीज बताता हूं। जब आप श्योर शॉट हो जाएं तभी आप इस रेड डेंजर साइन को जो है एक्सेप्ट कीजिएगा, फ्रीज कीजिएगा। जैसे मैंने प्रेफरेंस में नंबर वन पे पॉलिटिकल साइंस भरा था और नंबर फाइव पे मैंने इकोनॉमिक्स भरा था। अगर इकोनॉमिक्स पे ही मैं अगर फ्रीज कर दिया तो भाई साहब आप भूल जाइए कि आपको उसके आगे कुछ मिलने वाला है, ठीक है। और आपने अपग्रेड कर दिया तो फिर सही है, फ्रीज कर दोगे तो आपको अपग्रेड नहीं होगा, आपको उसी पे कॉम्बिनेशन अपना चूज करना पड़ेगा, ठीक है। अपग्रेड कर दिए तो ठीक है। उसके बाद लास्ट में सारी चीजें हो जाती हैं, एडमिशन लेटर हो जाता है, तो लास्ट में आपका इंडेक्स और डिस्टेंस, आपके नंबर और आपके दूरी को देख करके Hostel अलॉटमेंट होता है और फिर आपको Hostel मिलता है। तो ये रहा आपके लिए कंप्लीट BHU का प्रोसेस जो आपको पता होना चाहिए और अब आपको पता हो गया होगा, ठीक है। तो ये आपके लिए कंप्लीट डिटेल था। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगला कौन सा universi है जो हम आप लोगों के लिए लेकर के आए इस फ्री काउंसलिंग सेशन में, जहां पे उसके complete zero to complete process तक में हम लोग आपको बताएंगे, ताकि आप इस प्रोसेस में कोई दिक्कत न कर पाए। कमेंट सेक्शन में आपके लिए ही है, कोई और भी क्वेरी है तो आप बता सकते हैं। उम्मीद है ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। Thank you so much.